हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि अगर आप iPhone यूज कर रहे हो और iPhone में अगर आप चाहते हो कि जो एलईडी बैक साइड में आता है फोन के, सभी फोन्स में आता है, तो अगर आप चाहते हो कि notification कोई आने पर या फिर कॉल आने पर ये फ्लैश लाइट जो है वो ऑन हो जाए तो आप कैसे कर सकते हो, इसके सारे स्टेप्स बताने वाला हूँ। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे एलईडी notification ऑन करने से पहले दोस्तों मैं इस डिवाइस के ऊपर पर्टिकुलरली आपको अभी कॉल लगा के दिखा दूंगा ताकि आपको पता चले अभी के लिए जो है एलईडी notification ऑन नहीं है। तो जल्दी से कॉल लगाते हैं। तो जैसे ही कॉल कनेक्ट हो जाएगा आपको एलईडी फ्लैश अगर जलती है तो यहाँ से पता चल जाएगा, बट अभी ऑन नहीं है वो फीचर, तो कॉल के लिए वेट करते हैं। तो अभी आप देख सकते हो कॉल आ रहा है, बट यहाँ पे कोई भी एलईडी लाइट जो है वो ऑन नहीं है। अगर मैं पीछे आपको दिखाऊँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे एलईडी जो है यहाँ पे ऑफ है। तो कॉल को कर देते हैं कट। और यहाँ पे अभी मैं आपको सिंपल तरीका बता देता हूँ जिससे आप इजीली एलईडी notification जो है अपने डिवाइस के लिए ऑन कर सकते हो, ताकि आप अगर कभी बिजी है कुछ भी है तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कॉल आ रहा है। बट यहाँ पे कुछ चीज़ें और भी बताऊंगा जिससे आपको पता चलेगा कि एलईडी notification कब काम करता है और कब काम नहीं करता है। तो एलईडी notification सबसे पहले ऑन करने के लिए आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और एक्सेसिबिलिटी का जो ऑप्शन आपको विजिबल हो जाएगा यहाँ पे वो सिलेक्ट करना है। और सिलेक्ट करने के बाद हम देख सकते हो एक्सेसिबिलिटी में जो भी सारे ऑप्शन है वो विजिबल हो जाएंगे आपको। यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कर देना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे ऑडियो विजुअल का जो ऑप्शन है वो आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करते ही यहाँ पे नेक्स्ट पेज के ऊपर हम आ चुके हैं और इसी पेज पे अगर मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे एलईडी फ्लैश फॉर अलर्ट्स का एक ऑप्शन आपको विजिबल हो जाएगा, जो कि टॉगल अभी ऑफ है, ये आपको ऑन करना है। तो जैसे ही आप इसे ऑन करते हो, अगर आपको अभी कोई कॉल रिसीव होता है या कुछ भी notification आएगा तो यहाँ पे एलईडी लाइट जो है वो ऑन हो जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कोई notification आया है या फिर कॉल आया है। बट एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखने वाली ये है कि अगर मैं होम पे आता हूँ यहाँ पे और इस टाइम पे अगर मैं कॉल लगाता हूँ इस पर्टिकुलर डिवाइस के ऊपर, अभी आपने देखा मैंने टॉगल ऑन किया है तो यहाँ पे फ्लैश लाइट जो है ऑन होनी चाहिए, बट यहाँ पे अभी जो है फ्लैश लाइट ऑन नहीं होगी। वो उसका रीज़न मैं आपको बता देता हूँ। पहले वेट करते हैं कॉल का। अभी आप देख सकते हो कॉल आ चुका है, अभी भी यहाँ पे फ्लैश लाइट जो है ऑन नहीं है। तो ये क्यों हो रहा है, पहले इसे कट कर देते हैं। तो सबसे मेन रीज़न जो है यहाँ पे फ्लैश लाइट अभी जो ऑन नहीं हुई है उसका ये है कि आपको स्क्रीन जो है वो ऑफ रखना है। आपका मेन स्क्रीन जो है वो अगर ऑन होगा तो भले ही आपने सेटिंग्स में यहाँ पे एलईडी फ्लैश फॉर अलर्ट का टॉगल ऑन रखा है, बट फिर भी यहाँ पे फ्लैश लाइट जो है ऑन नहीं होगी। उसके लिए आपको डिस्प्ले जो है कंप्लीटली लॉक करना है या फिर डिवाइस लॉक होना चाहिए, तब जाके आपको notification यहाँ पे आते ही यहाँ पे एलईडी लाइट जो है वो जल जाएगी। तो इसे बंद कर देते हैं। डिवाइस जो है मैंने अभी यहाँ पे लॉक कर दिया। एक बार फिर से मैं इस डिवाइस के ऊपर कॉल लगा के देखता हूँ और अभी आप देख सकते हो यहाँ पे आपको लाइट्स विजिबल हो जाएंगी कॉल आते ही।
तो अभी आप देख सकते हो कॉल जैसे ही रिसीव हुआ यहाँ पे एलईडी जो है वो ऑन हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लैश जो है वो जलना स्टार्ट हो चुका है। कॉल को कर देते हैं यहाँ पे कट। तो यही चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आपने भले ही यहाँ पे एलईडी फ्लैश फॉर अलर्ट जो है ऑन रखा है, बट आपका डिस्प्ले ऑन है और उस टाइम पे आपको कॉल आता है या कोई notification आता है तो एलईडी लाइट जो है वो ऑन नहीं होगी, वो बंद ही रहेगी क्योंकि आपका डिस्प्ले ऑलरेडी ऑन है। तो उसके वजह से एलईडी जो है नहीं जलेगी। बट अगर आपको वो ऑन चाहिए तो आपका डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए और तभी अगर आपका कॉल आता है, आपका ध्यान नहीं होगा, बट फ्लैश लाइट ऑन होते ही आपका ध्यान जो है फ़ोन की ओर चला जाएगा। इसलिए ये अच्छा फीचर है और बैटरी कंज्यूमिंग फीचर है जो कि काफ़ी अच्छे से यहाँ पे डिज़ाइन किया है एप्पल ने। अगर डिस्प्ले आपका ऑलरेडी ऑन है तो ऑब्वियसली एलईडी फ्लैश ऑन होने का कोई यहाँ पे जो है लॉजिक नहीं बनता है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि अभी आप देख सकते हो एलईडी फ्लैश फॉर अलर्ट्स का जो टॉगल है वो तो ऑन है यहाँ पे, बट अगर आपका डिवाइस जो है साइलेंट पे है और डिवाइस साइलेंट पे है और उस टाइम पे अगर आपको कॉल आता है तो एलईडी जो है आपकी नहीं जलेगी, भले डिस्प्ले ऑफ है तो भी एलईडी नहीं जलेगी क्योंकि आपने साइलेंट करके रखा है। तो यहाँ पे फ्लैश ऑन साइलेंट का फीचर जो है आपको ऑन करना है, तब जाके अगर आपका डिवाइस यहाँ पे साइलेंट मोड पे है, डिवाइस बंद है, लॉक है, उस टाइम पे आपको कॉल आता है तो फ्लैश लाइट जो है वो ऑन हो जाएगी और आपको पता चल जाएगा आपको कॉल आ रहा है। तो यहाँ पे जल्दी से हम साइलेंट मोड जो है एक्टिव कर देते हैं। अभी आप देख सकते हो साइलेंट मोड मैंने ऑन कर दिया है। डिवाइस को यहाँ पे मैं कर दूंगा लॉक। डिवाइस लॉक करने के बाद अभी फ़ोन जो है वो कम्प्लीटली साइलेंट है, अभी रिंग नहीं बजेगी, बट जैसे ही मैं कॉल करता हूँ एलईडी notification मुझे आ जाएगा, जिससे मुझे पता चल जाएगा मुझे कॉल आया है या notification कोई आया है। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे फ़ोन आ गया है, बट यहाँ पे रिंग नहीं हो रहा है क्योंकि साइलेंट मोड पे था, बट फ्लैश लाइट अपने आप जो है यहाँ पे ऑन होना स्टार्ट हो गई है। तो हम इससे मुझे पता चल जाएगा कि मुझे कोई notification आ चुका है। तो बस दोस्तों यही सिंपल तरीका था एलईडी फ्लैश लाइट ऑन करने के लिए। तो कुछ बेसिक चीज़ें भी मैंने बताई है इस वीडियो में, I hope आपके लिए वो हेल्पफुल साबित हो। तो इन्हीं सिंपल तरीकों का आपको you know यही स्टेप्स फॉलो करना है, तब जाके आप एलईडी फ्लैश लाइट जो है ऑन कर पाओगे। अगर आपको ये स्टेप याद नहीं रहेंगे तो एक आपको छोटा स्टेप बता देता हूँ। जब सर्च का ऑप्शन आपको ऊपर मिलता है, सर्च ऑप्शन में जाके अगर आप एलईडी टाइप करते हो यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ही ऑप्शन आ जाएगा एलईडी फ्लैश फॉर अलर्ट्स। उसको आपको सिंपली सिलेक्ट कर देना है और हम मेन पेज के ऊपर आ जाएंगे और यहाँ पे जाके आप directly LED flash for alerts select कर सकते हो। अगर आपको बड़ा स्टेप नहीं करना है जो मैंने स्टार्टिंग में दिखाया, जो कि एक्सेसिबिलिटी में आपको जाना है, उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद ऑडियो एंड विजुअल का जो ऑप्शन है उसमें जाके आप यहाँ पे एलईडी ऑन कर सकते हो। उससे अच्छा है आप सिंपली सर्च बार में यहाँ पे एलईडी टाइप कीजिए और यहाँ पे सिंपली आपको एलईडी का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यही था आज की इस वीडियो में। I hope आपको पता चल गया होगा कि एलईडी notification iphone में कैसे ऑन करना है।
तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ऐसे ही वीडियोस आगे भी देखने के लिए। तो मैं आप सभी से मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। Thank you.